घूर्णात्मक सममिति। क्या आप कभी घड़ी की सुइयों की गति का अवलोकन करते हैं? घड़ी की सुइयां एक स्थिर बिंदु जो घड़ी का केंद्र है उसके चारों ओर केवल एक दिशा में घूमती है। एक घड़ी की सुइयों की घूर्णन समान गति को घड़ी की सुइयों की दिशा में चलने की गति कहा जाता है, जबकि घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में घूर्णन को घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में चलने की गति कहा जाता है। यदि हम किसी वस्तु को 360 से कम कोण पर एक स्थिर बिंदु के चारों ओर घुमाते हैं और वस्तु अपरिवर्तित दिखाई देती है तो हम कहते हैं कि वस्तु में घूर्णात्मक सममिति है। इस चित्र पर विचार कीजिए, यदि हम इसे 120 कोण पर घुमाते हैं, यह अपरिवर्तित दिखाई देता है, इसलिए इसमें घूर्णात्मक सममिति है। वह स्थिर बिंदु जिसके चारों ओर हम वस्तु को घुमाते हैं उसे घूर्णन केंद्र कहा जाता है और घूर्णन के दौरान मुड़ने वाले कोण को घूर्णन कोण कहा जाता है। यह सबसे छोटा कोण है जिस पर कोई वस्तु समान दिखने के लिए मुड़ती है। यहाँ कुछ और उदाहरण हैं। यदि हम अंग्रेजी के अक्षर एस को स्थिर बिंदु के चारों ओर घुमाते हैं तो यह ठीक एक समान ही दिखाई देता है। अक्षर एस में इसके केंद्र के चारों ओर कोटि दो की घूर्णात्मक सममिति होती है। घूर्णन का केंद्र एस का केंद्र है। दो, घूर्णन का केंद्र 180 है। तीन, घूर्णन की दिशा घड़ी की सुइयों के चलने की दिशा में है। चार, घूर्णात्मक सममिति की कोटि दो है, जबकि मार्ग चिन्ह में घूर्णन सममिति तीन की कोटि है। चौराहे के चिन्ह में इसके केंद्र के चारों ओर कोटि तीन की घूर्णात्मक सममिति होती है। एक, घूर्णन का केंद्र मार्ग चिन्ह का केंद्र है। दो, घूर्णन का कोण 120 है। तीन, घूर्णन की दिशा घड़ी की सुइयों के चलने की दिशा के विपरीत है। चार, घूर्णात्मक सममिति की कोटि तीन है और स्वास्तिक में 90 का घूर्णन कोण और घूर्णात्मक सममिति चार होती है। स्वास्तिक में इसके केंद्र के चारों ओर कोटि की घूर्णात्मक सममिति होती है। घूर्णन का केंद्र स्वास्तिक का केंद्र है। घूर्णन का कोण 90 है। घूर्णन की दिशा घड़ी की सुइयों के चलने की दिशा में है। घूर्णात्मक सममिति की कोटि चार है। इसी प्रकार दिए गए चित्र में कोटि पांच की घूर्णात्मक सममिति है। एक तारे में इसके केंद्र के चारों ओर कोटि पांच की घूर्णात्मक सममिति होती है। एक, घूर्णन का केंद्र तारे का केंद्र है। दो, घूर्णन का कोण बहत्तर है। तीन, घूर्णन की दिशा घड़ी की सुइयों के चलने की दिशा में है। चार, घूर्णात्मक सममिति की कोटि तीन है।